सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट theperfectclasses में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 13 डिस्कस करेंगे बच्चों। और class 6 की worksheet है 9 November 2020 की, ठीक है। विषय है सामाजिक विज्ञान। विद्यार्थी अपना नाम लिख लेंगे, कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे। टॉपिक है खेती और चरवाहे की शुरुआत। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों worksheet. पुरुषों, महिलाओं और बच्चों ने संभवतः कई चीज़ें देखी, जैसे कहाँ कहाँ पर खाद्य पौधे पाए जाते हैं, बीज कैसे डंठल से टूटकर गिरते हैं, ज़मीन पर बीजों का गिरना और उनसे नए पौधे उगाए। इसी तरह से उन्होंने पौधों की देखभाल करना शुरू कर दिया होगा। उन्हें पक्षियों और जानवरों से बचाने के लिए कोशिश की होगी ताकि वह बढ़ सकें और उनके बीज पक सकें। इस प्रकार वह धीरे-धीरे किसान बन गए। आगे देखिए, इसी तरह लोगों ने जानवरों के लिए अपने घरों के आसपास खाना छोड़कर उन्हें आकर्षित कर उन्हें पालतू बनाया होगा। सबसे पहले जिस जानवर को पालतू बनाया होगा वह कुत्ते का जंगली पूर्वज था। बाद में लोगों ने उन जानवरों को प्रोत्साहित किया और उनके घरों के आसपास आने लगे थे। ये जानवर जैसे भेड़, बकरी, मवेशी और सुअर भी झुंड में रहते थे और उनमें से ज़्यादातर घास खाते थे। अक्सर लोग इन जानवरों को अन्य जंगली जानवरों के हमलों से बचाते थे। इस तरह वे चरवाहे बन गए। ठीक है, उनकी देखभाल करते करते, उनके खाने पीने का ध्यान रखते रखते वो चरवाहे बन गए। बसने की क्रिया के बारे में पढ़ेंगे। बसने की प्रक्रिया वह है जिसमें लोग पौधों को उगाते हैं और जानवरों की देखभाल करते हैं। अपनाए गए पौधे और जानवर जंगली पौधों और जानवरों से अलग हो जाते हैं, मतलब पालतू अलग हो जाते हैं, जंगली अलग हो जाते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि लोग पालतू जानवरों और जानवरों को पालतू बनाने के लिए चुनते हैं। उदाहरण के लिए वह उन पौधों और जानवरों का चयन करते हैं जिन्हें बीमारी का खतरा नहीं है। नेक्स्ट देखेंगे जीवन का एक नया तरीका। यदि आप एक बीज लगाते हैं तो आप देखेंगे कि इसे बढ़ने में कुछ समय लगता है। ये कई दिनों, हफ्तों, महीनों और कुछ मामलों में वर्षों के लिए हो सकता है। जब लोगों ने पौधों को उगाना शुरू किया तो इसका मतलब था कि उन्हें पौधों की देखभाल करने, पानी निकालने, निराई करने, पशु पक्षियों को भगाए जाने तक लंबे समय तक ही एक ही जगह पर रहना पड़ता था और फिर अनाज का उपयोग सावधानी से किया जाना था। चूँकि अनाज को भोजन और बीज दोनों के लिए संग्रहित किया जाना था, इसलिए लोगों को इसे भंडारण के तरीकों के बारे में सोचना पड़ा। कई क्षेत्रों में उन्होंने मिट्टी के बड़े बर्तन बनाने शुरू किए या टोकरी बनाई या ज़मीन में गड्ढे खोदे। तब क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर वन है, लोगों ने खेती कैसे सीखी? तो हम worksheet में से आंसर देंगे। ठीक है, ये फर्स्ट पैराग्राफ पूरा लिखना है आपको बच्चों, ये फर्स्ट पैराग्राफ, क्योंकि हमें डिटेल में बताना खेती सीखी कैसे। तो फर्स्ट पैराग्राफ में हम लिखेंगे, पुरुषों, महिला और बच्चों ने संभवतः कई चीज़ें देखी, जैसे कहाँ कहाँ पर खाद्य पौधे पाए जाते हैं, बीज कैसे डंठल से टूट कर गिरते हैं, ज़मीन पर बीजों का गिरना और उनसे नए पौधे उगाए। इसी तरह से उन्होंने पौधों की देखभाल करना शुरू कर दिया होगा। उन्हें पक्षियों और जानवर से बचाने के लिए कोशिश की होगी ताकि वे बढ़ सकें और उनके बीज पक सकें। इस प्रकार वह धीरे धीरे किसान बन गए, मतलब खेती करने लगे। तो ये आपको आंसर लिखना है पूरा first paragraph answer number one में। अब क्वेश्चन नंबर टू देखिए, बसने की प्रक्रिया क्या है? तो इसका आंसर बस आप इतना लिख देंगे, एक ही लाइन थर्ड पैराग्राफ की एक ही लाइन लिखेंगे। बसने की प्रक्रिया वह है वह है जिसमें लोग पौधों को उगाते हैं और जानवरों की देखभाल करते हैं। इसका मतलब वो बस गए एक स्थान पर रहने लगे। अब थर्ड देखिए, अनाज के उपयोग के तरीके क्या थे? तो इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे सबसे लास्ट में, अनाज को भोजन और बीज दोनों के लिए संग्रहित किया जाना था, इसलिए लोगों को इसे भंडारण के तरीकों के बारे में सोचना पड़ा। कई क्षेत्रों में उन्होंने मिट्टी के बड़े बर्तन बनाने शुरू किए या टोकरी बनाई या ज़मीन में गड्ढे खोदे। तो ठीक है स्टूडेंट्स, इतना लिख देंगे। आंसर नंबर थ्री, तो आपकी worksheet सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.